क्या आपको ये सच मुछ लगता है कि इंसान के बनाय कानून से इंसाफ हो सकता है? 2021 की सीरीज माई नेम से ये कोरियन क्राइम आक्शन थ्रिलर सीरीज है जिसका अब तक एक सीजन आ चुका है और आप ये सीरीज को नेटफिक्स पर हिंदी में भी देख सकते हैं और हर एक एपिसोड लगबग एक घंटे का है ये सीरीज है एक लड़की के बारे में जिसके पि पिता की मौत का बदला लेने के लिए एक क्राइम बॉस की गैंग जॉइन कर लेती है और उसी के इशारों पर फोर्ज जॉइन करने का डिसीजन ले लेती है तो ऐसा करते हुए क्या वो अपने पिता की मौत का बदला ले सकती है या फिर किसी और बड़े चंगुल में वो इसका अब तक एक सीजन आ चुका है और यह सीरीज आप नेट्फिक्स पर हिंदी और इंगलिज दोनों में देख सकते हैं यह सीरीज है शिकागो की एक मार्केटिंग एक्जिकेटिव एमिली कूपर के बारे में जिसको पैरिस के एक मार्केटिंग फर्म ने हायर किया हुआ रहता है क्यूंकि उन्हें अमेरिकन नजरिया के बारे में जानना होता है पैरिस तो वो अपने काम के सिलसले में आती है पर पैरिस आने के बाद शायदी कोई अपने आपको प्यार में पढ़ने से बचा पाता है तो आगे उसके साथ क्या होता है आपको जनने के लिए सीरीज देखनी होगी ये सीरीज को 7.1 की रेटिंग मिली है और 10 IMDB पर नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं 2021 की सीरीज जिनी एन जौजिया के बारे में ये सीरीज का अब तक एक सीजन आ चुका है और आप ये सीरीज को नेट्फिक्स पर हिंदी में भी देख सकते हैं ये सीरीज है जिनी नाम की एक टीनेज लड़की और उसकी मॉम जौजिया के बारे में ये सीरीज में दिखाया गया है कि ये दोनों अपनी जिन्दगी की एक नई शुरुआत करने के लिए इंग्लेंड के एक नए टौन में शिफ्ट होते हैं और वहाँ आने के बाद उनकी लाइफ में किस सारा अपस और आते हैं ये जानने के लिए आपको सीरीज देखनी होगी ये सीरीज की स्टोरी लाइन काफी इंड्रेस्टिंग है और काफी मज़ेदार भी आपको ये सीरीज ज़रूर से चेक आउट करने होगी ये सीरीज को 7.5 की रेटिंग मिली है आउट आफ 10 IMDB पर नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं 2021 की सीरीज क्लिक बेट के बारे में ये सीरीज का अब तक एक सीजन आ चुका है और आप ये सीरीज को नेटफ्लिक्स पर हिंदी में भी देख सकते हैं ये एक क्राइम थ्रिलर सीरीज है जिसको देखते हुए आपको काफी मज़ा आएगा ये सीरीज में दिखाया गया है कि निक ब्रूवर नाम के एक आदमी को किड्नैप करके उसकी वीडियो को आउनलाइन अपलोड किया जाता है जिसके 5 मिलियन व्यूज होने के बाद उसको मार दिया जाएगा तो क्या निक इनोसेंट है या फिर वो गिल्टी आपको तो सीरीज देखने के बाद ही पता चलेगा शहर के सबी डिटेक्टिव और उसके फैमिली मेंबर्स ये जनने की बहुत कोशिश करते हैं कि इसके पीछे आखिर किसका हाथ है और उनके पास सिर्फ 48 आज ही रहते हैं ये सीरीज की शुरुवात बड़े ही अच्छे तरीके से होती है जहां पर आपका पूरी तरह स्टोरी और कारेक्टर्स में इन्वेस्टमेंट आपका बहुत ज्यादा बन जाता है जैसे जैसे सीरीज प्रोग्रेस करती है और कारेक्टर्स की बैक्स्टोरी हमें दिखाई जाती है तो थोड़े बहुत सिंस हमें स्लो जरूर लगेंगे पर ओवरॉल ये एक अच्छी सीरीज है जहां पर आपके मन में ये सवाल शुरू आज सही बैट जाएगा कि क्या वो गिल्टी है या फिर इन्वेस्ट आपको तो सीरीज देखने के बाद ही ये सभी सवाल के जवाब मिलेंगे ये सीरीज को 7.2 की रेटिंग मिली है और ट अफटन आईम डेवी पर नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं 2020 की एक क्राइम थ्रिलर सस्पेंज सीरीज द इनेसेंट के बारे में ये सीरीज का अब तक एक सीजन आ चुका है और आप ये सीरीज को नेट्फिक्स पर हिंदी में भी देख सकते हैं ये सीरीज है मटियो नाम के एक आदमी के बारे में जिसको एक आक्सिडेंटल मर्डर के लिए अपनी आदी जिन्दगी जेल में बितानी होती है जब वो जेल से बाहर आकर अपनी जिन्दगी को रिस्टार्ट करना चाता है तो उसे एक ऐसा फोन कॉल आता है जिससे उसकी जिन्दगी फिर से बरबाद होना शुरू हो जाती है तो आखिर उसको वो फोन कॉल में ऐसा क्या मिलता है ये तो आपको सीरीज देखने के बाद ही पता चलेगा सभी मेन करेक्टर्स ने बहुत ही ज्यादा बढ़िया काम किया है और जिस सरह से स्टोरी को प्रेजिन किया गया है हमारा इंटरेस सीरीज में हर एक एपिसोड में बढ़ता ही चला जाएगा स्टोरी में सस्पेंस को बहुत ही अच्छे तरीके से बिल्ड़ अप किया गया है ये सीरीज को 7.9 की रेटिंग मिली है आउट आफ टेन आयम डीबी पर नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं 2018 की सीरीज टाइटन्स के बारे में ये सीरीज के अब तक 2 सीजन आ चुके हैं और इसका 3rd सीजन बहुत ही जल्द आने वाला है ये सीरीज बेस्ट है DC Comics के Teen Titans के उपर और आप ये सीरीज को Netflix पर हिंदी में भी देख सकते हैं ये सीरीज है डिग रेसन यानी की रॉबिन नम के एक सूपर हिरो के बारे में बैटमेन को छोड़ने के बाद उसकी लाइफ आगे जाकर कैसे होती है वही हमें ये सीरीज में दिखाया गया है साथ ही वो बहुत सारे सूपर हिरो स्कूर रेक्रूट करता है एक टीम बनाने के लिए ताकि वो दुश्मनों का सामना करें तो आगे उसके साथ क्या होता है आपको जानने के लिए सीरीज देखनी होगी ये सीरीज में डिख रेसन और रेचल का भी बहुत थी अच्छा बार्ण हमें देखने को मिलेगा ये सीरीज को 7.7 की रेटिंग मिली है आउट आफ 10 IMDB पर करने वाल है 2017 की सीरीज दी अंड आफ दा फकिंग वर्ल्ड के बारे में इसके अब तक 2 सीजन आ चुके हैं और ये सीरीज नेट्फिक्स पर हिंदी में भी अवेलेबल है ये सीरीज है अलीसा और जेम्स नाम के दो टीनेजर्स के बारे में जो की अलीसा के पिता को ढूनने के लिए निकल जाते हैं जब अलीसा चोटी सी बच्ची होती है तब ही उसके पिता उसे घर पर छोड़ कर चले जाते हैं जेम्स एक साइकोपैथ रहता है जो बच्पन से ही जानवरों को मारना शुरू कर देता है और आगे जाकर उसे और बड़ी चीज़ें भी मारनी होती है शुरुवात में तो वो अलीसा को अपनी गल्फरेंड इसलिए बनता है ताकि वो उसे ले जाकर एक सुमसाम जगा पर उसका शिकार करे तो आखिर ऐसा क्या होता है जिससे की उसकी फिलिंग्स बदल जाती है आपको जनने के लिए ये सीरीज देखनी होगी ये सीरीज को 8.1 की रेटिंग मिली है आउट अफ 10 IMDB पर अगर आपको रोमैंटिक मुवी पसंद है तो आपको आई बटन में नेट्फिक्स पर अविलेबल टॉप 10 रोमैंटिक मुवी ऑन नेट्फिक्स की वीडियो मिल जाएगी नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं 2021 की एक ड्रामा सीरीज मेट के बारे में ये सीरीज का एक सिसन आ चुका है और आप ये सीरीज को नेट्फिक्स पर हिंदी में भी देख सकते हैं यह सीरीज है अलेक्स नाम की एक औरत के बारे में जो की अपनी अब्यूसिफ रिलेशन्शिप से बाहर आकर अपनी बेटी की देख भाल करती है जो की अलग-अलग काम करके एक-एक पैसा जोड़कर हमें यह सीरीज में दिखाया जाता है यह सीरीज के में कैरेक्टर अलेक्स का रोल आपके दिमाग में पूरी तरह से चप जाता है क्यूंकि आपका उसके साथ एक बहुती स्ट्रॉंग इमोशनल कनेक्शन बिल्ड़ अप हो जाता है अगर आपको डे-to-day-life की reality के बारे में सीरीज को देखना है तब ही यह सीरीज को देखे वरना अगर आपको action, suspense, drama या फिर कुछ thrill देखना है तो आप यह सीरीज को skip कर सकते हैं यह सीरीज को 8.5 की rating मिली है out of 10 IMDB पर नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं 2018 की एक fantasy action drama सीरीज The Protector के बारे में यह सीरीज के total 4 seasons है और आप यह सीरीज को netflix पर हिंदी में भी देख सकते हैं अगर आपको modern और ancient history की combination वाली सीरीज देखनी है तो The Protector सीरीज आप के लिए ही है यह सीरीज है हाकन नाम की एक shopkeeper के बारे में जिसकी दुनिया एकदम बदल कर रह जाती है जब उसे यह पता चलता है कि उसका तालुक ancient history से बहुत ज्यादा है क्यूंकि Istanbul को बचाना उसकी ही पूरी जिमेदारी बन जाती है तो आगे जाकर उसके साथ क्या होता है आपको तो सीरीज में ही पता चलेगा यह सीरीज में बड़िया action, cinematography और बड़िया storytelling आपको देखने को मिलेगी यह सीरीज को 6.9 की rating मिली है out of 10 IMDB पर नेक्स्ट हम बात करने वाले है 2021 की एक fantasy drama सीरीज hellbound के बारे में यह सीरीज का एक season आ चुका है और आप यह सीरीज को netflix पर हिंदी में भी देख सकते हैं यह सीरीज में दिखाया गया है कि 5 जिन पहले आप सब को warning आती है और hell से शैतान आपको भगा भगा कर मारेंगे और इस बात का कोई कुछ भी नहीं कर सकता फिर आगे जाकर लोग इसको कैसे tackle करते हैं आपको तो सीरीज देखने के बाद ही पता चलेगा सीरीज की शुरुआद बहुत ही ज्यादा बड़े तरीके से की जाती है जिसके कारण आपके expectations बहुत ही ज्यादा हो जाते हैं पर जैसे जैसे story प्रोग्रेस करती है थोड़े बहुत scenes आपको slow लग सकते हैं क्यूंकि आपको हर एक scene में twist and turn और action नहीं देखने को मिलेगा बर की यहाँ पर story को अच्छे तरीके से present किया गया है जिसको देखने के बाद आपको लगेगा कि ये सब चीज सच में real भी हो सकते हैं अपने पहले 24 hours में squid game का record तोड़कर ये series most for series Netflix की बन चुकी है ये series देखने के लिए आपको थोड़ा बहुत patient जरूर रहना चाहिए क्यूंकि आप पूरी तरह ये series की दुन्या में खो जाएंगे और पूरी तरह से series का मज़ा ले सकते हैं ये series को 6.7 की rating मिली है out of 10 IMDB पर अगर आपको ऐसे ही top 10 series और movie recommendations के बारे में चानना है तो आप screen पर क्लिक कीजिए